नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? गुड मॉर्निंग सभी को। दोस्तों चलिए सबको स्वागत करती हूँ मेरे किचन में, जो कि बिल्कुल फैला फैला सा है अभी। और मैं जो है शुरू कर रही हूँ किचन का सबसे पहले डीप क्लीनिंग से। तो एक जो ओवन है ना, ये काफ़ी गंदा हो रहा था, तो सबसे पहले मैं इसी को साफ़ कर लूँगी। और पता है हमारा ना मन भी कुछ इसी तरह का होता है, जब हम डेली चीज़ों को साफ़ करते रहते हैं ना तो वो काफ़ी दिनों तक चमकदार और अच्छे रहते हैं। और जब मैं ऐसा सोचती हूँ कि चलो कोई नहीं, आज नहीं कल कर लेंगे, तो वो कल कभी नहीं आता है। और इसी तरह से हमारे मन का भी एक ऐसा रहता है कि कोई चीज़ें हमारे मन में घुस जाता है तो उससे हम निकल नहीं पाते हैं, उसी को सोचते रहते हैं और धीरे-धीरे मन के ऊपर इसी तरह से एक लेयर जमा हो जाता है जो कि एकदम साफ़ नहीं दिखता है। तो मन को साफ़ रखने के लिए डेली क्लीनिंग करें, यानी कि जो भी आपको बुरा लगे उस बुरी बात को भगवान के सामने कह दे, या जिनसे बुरा लग रहा है उनको ही कह दे, पर मन में ना रखे। मन में अगर रह गया कोई चीज़ तो वो धीरे-धीरे मन को गंदा करते रहते हैं। तो आज जो बन रही है गोभी की सब्ज़ी, और हमारे यहाँ कैसे है ना, कुछ भी हो जाए सुबह सुबह जो है नाश्ता जो है पक्का नाश्ता बनता है। और नाश्ते में जो है रोटी सब्जी पराठा वगैरह वही हेवी चीज़ें ही बनती है। मेरे हस्बैंड का कहना है कि देखो बाद में तुम रात को हल्का खाओ कोई बात नहीं, लेकिन खाना इस तरह से होना चाहिए कि पहला खाना जो होता है यानी कि जो ब्रेकफास्ट होता है ना, वो हेवी होनी चाहिए। उसके बाद धीरे-धीरे खाने के अमाउंट भी कम कर दो और हल्की भी कर दो, तो उससे बॉडी बिल्कुल ख़राब नहीं होती है। ये चीज़ें फॉलो करने से आ, कुछ इफ़ेक्ट्स तो आता है, ये मैंने भी ध्यान किया है कि मैंने ना बीच में बिल्कुल नाश्ता करना ही छोड़ दिया था, वो काम काम में लगी रहती थी और मेरा सच नहीं मानोगे बिना कुछ खाए पिए इतना ज़्यादा वेट गेन हुआ, मैं क्या बताऊँ। हस्बैंड बहुत गुस्सा कर रहे थे और कह रहे थे कि तुम नाश्ता करना छोड़ दो, इसी वजह से ये प्रॉब्लम हुई है। तो ये एक मैं अपने खुद के एक्सपीरियंस से आप सभी को कह रही हूँ कि नाश्ता बिल्कुल नहीं छोड़ना, सवेरे का नाश्ता बिल्कुल भी नहीं छोड़ना। जो आपको अच्छा लग रहा है कोई हेल्दी नाश्ता ज़रूर करें। गोभी को मैंने पहले ही काट के तैयार करके रखा था और सबसे पहले ना मैं आलू वगैरह भूज लेती हूँ, तो उससे ना स्वाद बहुत अच्छे आते हैं। और इस टाइम पे जो सीजनल चीज़ें होती है ना, सीजनल सब्जी होती है ना, वो बहुत ही प्यारा बन जाता है। खाली नमक हल्दी थोड़ा सा अदरक और थोड़ा सा धनिया पाउडर जीरा पाउडर यूज़ करोगे ना, जो बेसिक मसाले हैं उसी से अगर पकाओगे और धीमी आंच में धीरे धीरे अगर सब्जी पकती है ना, तो यकीन माने आपको बहुत बड़ा रसोईया बनने की ज़रूरत नहीं है, आपकी सब्जी वैसे ही बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। हस्बैंड बोल रहे हैं थोड़ा जल्दी कर लो क्योंकि अब जो है हमें घर के काम में भी लगना है, पापा भी लगे हुए हैं, थोड़ा-थोड़ा बॉक्सेस वगैरह खाली कर रहे हैं। और इससे पहले जहाँ पे हम लोग थे वहाँ पे मैंने काफ़ी सारे बॉक्सेस खाली नहीं किया था क्योंकि मुझे उसमें अलग से रखने की जगह नहीं थी। घर बहुत बड़ा था पर स्टोरेज बिल्कुल नहीं था, इसकी वजह से बॉक्सेस खाली नहीं थी। तो अब जो है धीरे-धीरे अपने घर में आ गए हैं तो धीरे-धीरे सारे बॉक्सेस मैं खाली कर रही हूँ और अपने अपने जगह पे रख रही हूँ। इसके बाद सारी चीज़ों को करेंगे ऑर्गेनाइज़। और मुझे ना घर सजाना ऑर्गेनाइज़ करना बहुत पसंद है, पर अब जो है सिचुएशन कुछ ऐसा है कि पता नहीं कब तक ये चीज़ें हो पाएगी। मेरे एक्सपीरियंस से लास्ट दो तीन बार जब तक मैंने चेंज किया ना, तब तक मुझे देखा है कि कम से कम एक से दो महीना ऐसा हो जाता है जिसमें आपको लगता है कि हाँ, इस घर में मैं पूरी तरह से सेटल हो गई हूँ। अब बना लेते हैं रोटी, तब तक धीमी आंच में बनती रहेगी हमारी सब्जी। सब्जी आप ज़रूर खाइए, भले रोटी एक कम कर दीजिए लेकिन सब्जी को ज़्यादा खाइए। अगर वेट लॉस करना चाहते हैं ना तो टाइम पे खाना खाना बहुत ज़रूरी है। खाना नहीं खा के वेट लॉस करना बहुत ज़्यादा लोग सोचते हैं ऐसा होता है, पर मैं अपने एक्सपीरियंस से कह रही हूँ बिल्कुल नहीं होता है, उल्टा वेट बढ़ जाता है। रोटी देखिए बना लिया मैंने, दरवाज़ा खिड़की थोड़ा सा हस्बैंड ने खोल के रखा है क्योंकि मैं ना वीडियो बनाने के चक्कर में मिर्ची जला दिया था और सब लोग बहुत ज़्यादा खांस रहे थे। वैसे वीडियो में पता नहीं चल रहा है लेकिन फिर भी मैं बता रही हूँ। और रोटी बनाने का ये ट्रिक कौन-कौन यूज़ करता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं तवा एक ही बार गैस में रखती हूँ और लास्ट में एक ही बार उतारती हूँ। तवा बार-बार मैं गैस से नहीं उतारती हूँ। और देखिए रोटी कैसे फूल गई है गोल होके, सब्जी भी लगभग पक गई है। जब ऐसे पक जाता है तो इसके बाद मैं इसमें ऐड करती हूँ थोड़ी सी आमचूर पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर। धनिया पाउडर मैं कभी भी पाउडर ख़रीदा हुआ यूज़ नहीं करती हूँ, हमेशा जो साबुत मसाले होते हैं उसको पीस के मैं पाउडर बना के रखती हूँ, उसी का मैं यूज़ करती हूँ। इसके पीछे दो कारण है। एक तो आपको जो मसाला आप यूज़ कर रहे हैं, पाउडर यूज़ कर रहे हैं, वो बिल्कुल प्योर होता है क्योंकि साबुत मसाले में आपको दिखता है कि वो क्या चीज़ है। दूसरी बात है, हमारे पास गोपाल जी है तो उनकी सब्जी अलग से जब बनती है तो मैं ये मसाला बड़े आराम से यूज़ कर पाती हूँ और बिल्कुल मुझे इस बात का चिंता नहीं होता है कि इस मसाले में पता नहीं क्या-क्या मिला होगा। तो ये देखिए आखिरी एक रोटी बचा है और एक रोटी ये बन गई है, सारी रोटियां बन चुकी है। अब जो है तैयारी कर लेंगे खाना पीना करके। घर की ये हालत हो रहा है तो ये ही हमको जो है आज ठीक करनी है। धीरे धीरे समय लग रहा है। नाश्ता पानी करने के बाद हस्बैंड ने ये सारे डिशेस वगैरह निकाल लिए थे। और ये कांच के डिशेस पता है मेरे शादी में किसी ने गिफ्ट किया था और तब से ये पड़ा है। और हस्बैंड कह रहे हैं कि अब और कितने दिन रखनी है, तो एक्चुअली बच्चे छोटे थे तो वो कांच का सामान यूज़ करना मुझे बहुत डर लगता था और मेरा बेटा छोटे में ना बहुत शरारती था, तो इसकी वजह से मैं यूज़ नहीं करती थी। तो हस्बैंड कह रहे हैं कि नहीं आप जो है यूज़ कर लो।
तो वही वो सजा के रख रहे थे। देखिए साथ में काम करने से ना बहुत सारे चीज़ें इजी भी हो जाता है और काम करने का मज़ा भी आता है। और कभी भी आप देखो कि सब लोग बैठे हैं और आप अकेले लगे हो ना, ना तो वो काम बन पाती है और ना ही कुछ और हो पाता है। तो बालकनी मैंने अभी तो साफ़ कर लिया, लेकिन इस वक्त ऐसी हालत है, मम्मी मटर छील रही है और थोड़ी थोड़ी धूप आना लग गया है। बहुत ही मतलब ये वाली धूप ना मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा। सुबेरे के ठंड के बाद जब ये वाली धूप आती है ना, ये धूप मेरा बिल्कुल शाम तक रहेगी, जब तक सूर्यदेव रहेंगे तब तक धूप रहेगी। तो चलिए मेरा ना दोपहर का ये खाना पीने का तैयारी कर लिया मैंने, ये सब्जी रख दिया है, दाल बना बन गया है और अब जो है गर्मा गर्म भात बनाऊंगी, वो थोड़ी देर में बनाऊंगी। तब तक जो है आ, ये थोड़ा सा देखिए मैंने ना ये भी थोड़ा सा बीच में नाश्ता के बाद ना ठीक कर लिया था। तो यहाँ पे जो सारे सामान पड़ा है, ये इसमें से बहुत सारे सामान फेंकने वाले हैं, कुछ पुराने बुक्स है वो भी निकालनी है। तो इसी तरह से जो है दिन कट रही है अभी। और आज के लिए ये वीडियो यहीं एंड करती हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और दोस्तों हमारे इस जर्नी में एक नया शुरुआत के जो जर्नी है, इस जर्नी में आप सभी लोगों का मैं स्वागत करती हूँ। कृपया साथ में रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप और हम हमेशा जुड़े रहें। और आप वीडियो में और क्या-क्या देखना चाहते हैं वो हमें ज़रूर बताएं। तो देखिए कैसे सुंदर दृश्य है, बस मैं यही देखती हूँ तो इसी से मुझे थोड़ा सा एनर्जी मिल जाती है। मिलती है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, टेक केयर और बहुत अच्छे से रहे।